खम्मा गणी मित्रों, we are MSB technical. और भाई आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हाल ही में हमने एक पच्चीस हज़ार की वीडियो तो दी थी, बट वहां पे भाई थोड़े से फ़ोन रह गए थे। तो लेटेस्ट फ़ोन के साथ में जो बेस्ट फ़ोन आपके लिए आते हैं पच्चीस हज़ार में, वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जिसमें आप गेमिंग कर सकते हो, best gaming phone, best camera phone या फिर ऑलराउंडर फोन आपको कौन सा बाय करना चाहिए पच्चीस हज़ार में। डेफिनेटली भाई ये वीडियो आपको एंड तक देखनी चाहिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। चलिए भाई सबसे पहले बात करते हैं एक ऑलराउंडर फोन की, जो आपको देखने को मिलता है रेडमी की तरफ से, रेडमी नोट थर्टीन प्रो, जो आपको छब्बीस हज़ार का फोन है, बट दो हज़ार के डिस्काउंट के बाद में आपको चौबीस हज़ार में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलती है 1.5 की रेजोल्यूशन वाली 120 हर्ट्ज की एक प्रो एमोलेड डिस्प्ले। ये कर्व डिस्प्ले नहीं है, फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलती है, पर डिस्प्ले रेजोल्यूशन और भाई ब्राइटनेस बहुत कमाल है, तो डिस्प्ले भाई काफ़ी सही देखने को मिलती है। उसी के साथ में 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा के साथ में ट्रिपल कैमरा सेटअप और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी भी देखने को मिलती है, जो कि भाई काफ़ी सही फोटो आ जाती है। उसी के साथ में एक ऑल डे बैटरी बैकअप देखने को मिलता है आपको, इक्यावन सौ एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 67 वाट का फास्ट चार्जर आपको इनबॉक्स देखने को मिल जाता है, जो कि भाई काफ़ी सही चीज़ है। काफ़ी ब्रांड चार्जर साथ में नहीं देते। और वहां पे आपको देखने को मिलती है परफॉर्मेंस के लिए स्नैपड्रैगन के चिपसेट सेवन एस जेन टू का, जो कि आपको छह लाख के करीब एंथू स्कोर देता है। और यहाँ पे दस फाइव जी बैंड्स देखने को मिलते हैं, जो कि इंडिया में सारे अवेलेबल हैं। तो फाइव जी कनेक्टिविटी काफी कमाल की मिलेगी, कैमराज और प्रोसेसर भी काफी सही है, और डिस्प्ले भाई इस फोन के आपको बेस्ट देखने को मिलेगी। नेक्स्ट फोन भाई उनके लिए जिनको एक प्रीमियम फोन पसंद है या फिर जो बेस्ट कैमरा विथ आपको पोर्ट्रेट फोटोज लेना काफी पसंद आता है, तो ये भी फोन छब्बीस हजार का है, बट डिस्काउंट के बाद में आपको चौबीस हजार में देखने को मिल जाएगा। Realme 12 Pro जो कि आपको 120 हर्ट्ज की कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, काफी प्रीमियम डिस्प्ले यहाँ पे देखने को मिलती है। और उसी के साथ में सबसे स्पेशल इसके कैमरास 50 मेगापिक्सल का सोनी का कैमरा देखने को मिलता है मेन, 32 मेगापिक्सल का पेरिस्कोपिक आपको टेलीफोटो लेंस देखने को मिलता है, जो कि जूम और पोर्ट्रेट लेने के काम में आता है। और उसी के साथ में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, 67 वाट का फास्ट चार्जर और अडेप्टर आपको चार्जर साथ में देखने को मिल जाता है बॉक्स में। और यहाँ पे प्रोसेसर है वो थोड़ा सा आपको हल्का देखने को मिलता है, सिक्स जेन वन का स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है, जो कि आपको पाँच लाख साठ हज़ार के एंथू स्कोर देता है। और करीब करीब आपको नौ फाइव जी बैंड्स देखने को इस फोन में देखने को मिल जाते हैं। और I P sixty five ये है, तो भाई ये भी एक प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। तो ये फोन ओवरऑल भाई बेस्ट देखने को मिलता है। चौबीस हज़ार में आपको दी बेस्ट कैमरास देता है, पेरिस्कोपिक लेंस और सेल्फी कैमरा भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। तो जिनको भाई कैमरा की नीड है तो Realme 12 Pro उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। बट भाई अपने गेमिंग भाइयों को कैसे भूल सकते हैं, एक डेडिकेटेड गेमिंग फोन आपके लिए आता है, जो कि आता है पच्चीस हजार रुपए में पोको की तरफ से, पोको एक्स सिक्स प्रो। यहाँ पे आपको काफी कमाल का और फ्लेक्सी प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो अगर मैं सबसे पहले डिस्प्ले की बात करूँ तो 1.5 के रेजोल्यूशन वाली कमाल की 120 हर्ट्ज की एक प्रो एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि भाई बहुत कमाल और बहुत बड़े साइज की है, तो गेमिंग में आनंद आएगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको sixty four megapixel OIS camera देखने को मिलता है, जो कि कैमरा ठीक ठाक के अच्छी फोटोज ले लेते हैं।
पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी, सिक्सटी सेवन वोट का चार्जर भी आपको साथ में देखने को मिलता है। तो गेमिंग फ़ोन में फास्ट चार्जिंग और बड़ी बैटरी मिलना भाई बहुत कमाल बात है। और उसी के साथ में इसका जो सबसे मेन चीज़ है वो है इसका प्रोसेसर। मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि 1.4 मिलियन यानी 14 लाख के एंथू स्कोर देता है, जो कि भाई 30,000 तक के बजट में आपको अभी कोई भी नहीं दे रहा है। तो भाई काफ़ी कमाल का ये गेमिंग फ़ोन आपको देखने को मिलता है, जिसका प्रोसेसर अगर देखा जाए तो भाई चालीस हज़ार के करीब करीब आपको परफॉर्मेंस दे रहा है पच्चीस हज़ार रुपये में। और उसी के साथ में भाई काफ़ी अच्छी फाइव जी बैंड्स देखने को मिलते हैं। और ये डेडिकेटेड गेमिंग फ़ोन आपके लिए, उनके लिए जो भी पच्चीस हज़ार में एक तकड़ा सा गेमिंग फ़ोन चाहते हैं। और भाई हाल ही में हमने एक पच्चीस हज़ार की वीडियो और दी थी, वहाँ पे तीनों ही जो फोन थे वो बेस्ट कैमरा और ऑलराउंडर्स के लिए थे, गेमिंग और भाई डेडिकेटेड उनके लिए नहीं थे। तो ये वाले वीडियो में आपको तीन अलग अलग ऑप्शन दे दिए हैं, गेमिंग के लिए भी अलग है, आपके बेस्ट कैमरा के लिए अलग है, और उसी के साथ में आपको यहाँ पे अलग से एक ऑलराउंडर फोन भी देखने को मिल जाता है। तो ये वीडियो अगर आपने कंप्लीट देख ली है तो भाई वो वाले वीडियो भी आप देख सकते हो। अगर आप एक कैमरा के लिए बेस्ट ऑप्शन ढूंढ रहे हो तो वहाँ पे वन प्लस और रियलमी के ऑप्शन आपको और देखने को मिल जाएंगे और मोटोरोला का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो भाई वो वाले वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हो। अगर ये वाली वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जय हिंद, वंदे मातरम।